नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका InvesTech Gurukul चैनल में। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं टैक्स कैलकुलेटर एक्सेल शीट। ये बहुत ही easy to use tax calculator sheet है, इसको कोई भी बंदा बहुत ही आराम से यूज कर सकता है। और इस एक्सेल शीट को यूज करते हुए आप कंपेयर कर सकते हैं क्या कि आपके सैलरी के अगेंस्ट में अगर आप कोई सेविंग कर रहे हैं तो उस सेविंग के अगेंस्ट में आपका ओल्ड टैक्स रिजाइम में कितना टैक्स बन करके आ रहा है और वहीं पर सामने में न्यू टैक्स रिजाइम में आपका कितना टैक्स बन करके आ रहा है। दोनों आप कंपेयर करें, दोनों के कंपैरिजन के बाद में आपको जो अच्छा लगता है आप उस पर्टिकुलर टैक्स रिजाइम को सेलेक्ट कर सकते हैं। और इस एक्सेल शीट की खासियत ये है कि इस एक्सेल शीट में मैंने डिफरेंट टैब्स दे दिए हैं, क्योंकि हमें पता है क्या कि ओल्ड टैक्स रिजाइम जो है उसमें बहुत सारे डिडक्शंस एंड एग्जेम्पशंस होते हैं, जैसे कि 80C, 80D, 80CCD, 1B। दोस्तों बहुत सारे ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं, बहुत सारे ऐसे खर्चे होते हैं जो कि हम करते तो हैं लेकिन हमें पता नहीं होता है कि इन खर्चों के अगेंस्ट भी हम लोग टैक्स डिडक्शन ले सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल, अगर आप अपने पेरेंट्स के साथ में या पेरेंट्स के घर में रहते हैं तो क्या आपको पता है आप अपने पेरेंट्स को भी रेंट पे करके एचआरए क्लेम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगेन, अगर आपके फैमिली में कोई भी सीनियर सिटीजन पेरेंट्स हैं तो सीनियर सिटीजन पेरेंट्स के ऊपर होने वाला जितना भी मेडिकल एक्सपेंडिचर है, चाहे वो मेडिसिन खरीदना हो, चाहे उनका कोई हियरिंग एड हो या तो उनका कोई भी चेकअप हो, इन सारे एक्सपेंडिचर के ऊपर में हम लोग डिडक्शन ले सकते हैं। करना बस आपको इतना है क्या कि आप जब भी अपने सीनियर सिटीजन पेरेंट्स के लिए कोई भी मेडिसिन खरीदने जाएं तो प्लीज उस पर्टिकुलर मेडिसिन का बिल जरूर मांग ले। लेकिन वहीं पे बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स होंगे जो कि कहेंगे क्या कि यार मेरा जो फार्मासिस्ट है वो मुझे कभी भी बिल नहीं देता है। तो इन that case आप ऐसा कर सकते हैं क्या कि बहुत सारे ऑनलाइन वेबसाइट है, जैसे कि टाटा वन एम जी हो गया, फार्मा इजी हो गया, नेटमेड हो गया, तो आप यहाँ से भी अपने मेडिसिन को बाई कर सकते हैं अपने सीनियर सिटीजन पेरेंट्स के लिए। और वो जो भी बिल देते हैं उस बिल के अगेंस्ट में आप जब भी एक ईयर का एंड हो जाए मार्च में, उन सारे बिल्स का जितना भी खर्चा हुआ उसको ऐड कर ले और 80D में उस पर्टिकुलर मेडिकल एक्सपेंडिचर को आप शो करके टैक्स डिडक्शन ले सकते हैं। तो इसी तरीके के बहुत सारे छोटे छोटे एक्सपेंडिचर हैं जो कि हम करते हैं और इन सारे एक्सपेंडिचर को, इन सारे डिडक्शंस को मैंने इस पर्टिकुलर एक्सेल शीट में शामिल कर दिया है। और इस एक्सेल शीट को कैसे यूज करना है, इसका क्या पासवर्ड है, कहाँ से इस एक्सेल शीट को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये सारा डिटेल मैं आपको जब एक्सेल शीट एक्सप्लेन करूंगा उस समय मैं आपको दूंगा। तो दोस्तों ये है हमारा टैक्स कैलकुलेटर। यहाँ पे ओल्ड रिजाइम टैक्सेशन भी आप देख सकते हैं और यहाँ पे आप न्यू रिजाइम टैक्सेशन भी देख सकते हैं। इसको मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले ओल्ड टैक्स रिजाइम के अंदर में जितने भी डिडक्शन है, जैसे कि 80C हो गया, 80D हो गया, 80CCD, B1 हो गया, HRA हो गया, सेक्शन 24 हो गया, तो इस सारे डिडक्शंस को एक बार मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं।
जस्ट फॉर एग्जाम्पल 87A, 87A दोस्तों एक्चुअली में कोई डिडक्शन नहीं है, ये रिबेट है गवर्नमेंट की ओर से, जो कि ओल्ड टैक्स रिजाइम में साढ़े बारह हजार रुपए का रिबेट है। यानी क्या कि अगर आपका पांच लाख रुपए से कम का टैक्सेबल इनकम है, ओल्ड रिजाइम में हमेशा हम लोग टैक्सेबल इनकम की बात करेंगे और न्यू रिजाइम का जब भी नाम आता है तब हम लोग टोटल इनकम की बात करते हैं, क्योंकि न्यू रिजाइम में अगले साल से हम लोगों को पचास हजार रुपए का डिडक्शन मिलेगा। उसके अलावा हमें अभी प्रेजेंट में भी कोई डिडक्शन नहीं मिल रहा है न्यू रिजाइम में। इसलिए जब भी हम लोग न्यू रिजाइम की बात करेंगे हम लोग अपने टोटल सैलरी की बात करेंगे, और जब भी हम लोग ओल्ड रिजाइम की बात करेंगे हम लोग टैक्सेबल इनकम के ऊपर में ज्यादा ध्यान देंगे। तो ओल्ड रिजाइम में जो सेक्शन 87 ए के अंदर में जो भी रिबेट है वो साढ़े बारह हजार रुपए का है, लेकिन न्यू टैक्सेशन रिजाइम में इसे पच्चीस हजार रुपए का कर दिया है। और यही पच्चीस हजार का जो हमें रिबेट मिला है 87 ए के अंदर में, इसीलिए सात लाख तक के इनकम का जो भी उसे जीरो रुपीज का टैक्स देना पड़ेगा। सात लाख का मतलब आप साढ़े सात लाख रुपए मान लो अगले साल से, क्योंकि साढ़े सात लाख के ऊपर में आपको पचास हजार रुपए का डिडक्शन हो जाएगा तो सात लाख की आपकी सैलरी हो जाएगी। सात लाख के सैलरी के ऊपर में as per new tax regime पच्चीस हजार रुपए का आपको टैक्स लगेगा और वो टैक्स आपको 87 ए के अंदर में रिबेट में दे दिया जाएगा। अब अगला जो डिडक्शन है 80C का है। 80C के अंदर में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पंद्रह ऐसे इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि आप शो कर सकते हैं और 80C सिर्फ ओल्ड डिजाइन में है। जैसे कि पहले नंबर पे मैंने यहाँ पे रखा है प्रोविडेंट फंड को। अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय है तो जाहिर सी बात है कि आपकी कंपनी आपका प्रोविडेंट फंड का कंट्रीब्यूशन जरूर लेती होगी, जो कि है 12% ऑफ योर बेसिक सैलरी। और ये जो भी प्रोविडेंट फंड का इन्वेस्टमेंट है वो आपको ऑटोमेटिकली 80C में अगर आप ओल्ड डिजाइन के थ्रू जाएंगे तो 80C में वो डिडक्ट होकर के आएगा। अगला है अगर आप कोई LIC प्रीमियम पे करते हैं तो उस प्रीमियम का भी जो पूरा अमाउंट है उसको भी आप 80C के अंदर में डिडक्शन ले सकते हैं। अगर आपके बच्चे हैं तो आप अपने दो बच्चों तक का जो ट्यूशन फी है एनुअली वो पूरे के पूरे ट्यूशन फी के ऊपर में आप अपना टैक्स डिडक्शन ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे टोटल 15 इन्वेस्टमेंट्स ऐसे हैं जो कि 80C के अंदर में ले सकते हैं। लेकिन याद रहे 80C के अंदर में हम लोग टोटल 1.5 लाख तक का ही डिडक्शन ले सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं HRA Deduction की ओर, जो कि अगेन हमें सिर्फ ओल्ड डिजाइन के टैक्सेशन में मिलता है। तो HRA एग्जेम्पशन में दोस्तों अगर आप कोई भी रेंटेड हाउस में रहते हैं और अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय है तो जाहिर सी बात है आपकी कंपनी आपको HRA क्लेम देती होगी। तो HRA क्लेम के अंदर में जो भी आपका कैलकुलेशन बन के आता है उसके अगेंस्ट में आप HRA एग्जेम्पशन ले सकते हैं। वहीं पे अगर जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा कि, कि अगर आप अपने पेरेंट्स के घर में रहते हैं तो इन दैट केस भी आप अपने पेरेंट्स को रेंट पे करके आप HRA क्लेम ले सकते हैं। बस आपको एक बात ये करना है क्या कि आप अपने पेरेंट्स के साथ में एक रेंट एग्रीमेंट बना लें, तब आप HRA क्लेम ले सकते हैं। लेकिन वहीं पे अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉयड हैं या तो किसी भी और तरीके से आपका जो एम्प्लॉयर है आपको HRA क्लेम नहीं देता है, तब भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप 80GG के अगेंस्ट में अपने HRA क्लेम्स को ले सकते हैं और इसका जो लिमिट है वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज पर ईयर का है। अब बढ़ते हैं हम हम लोग अगले सेक्शन की ओर, जिसका नाम है 80CCD 1B। तो 80CCD 1B के अगेंस्ट में दोस्तों अगर आप पचास हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं NPS में, तब आप उस पचास हजार रुपए के ऊपर में क्लेम ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं क्या कि आपने डेढ़ लाख रुपए का 80C fill कर लिया है, तब आपके ऊपर में और भी आपको इन्वेस्टमेंट करके अपना पैसा बचाना है, तो आप NPS में इन्वेस्ट करके पचास हजार रुपए तक का मैक्सिमम लिमिट है, उसके ऊपर में आप डिडक्शंस ले सकते हैं। अब अगला सेक्शन देखते हैं 80D। तो 80D के बारे में मैं अगेन वीडियो के शुरू में बता चुका हूं। अगर आप, आपके स्पाउस और आपका चिल्ड्रन है तो आप अपने तीनों के लिए मेडिकल इंश्योरेंस ले सकते हैं और उसका लिमिट होगा पच्चीस हजार रुपए तक का। इन दिस सिनेरियो एक बात ऐसा भी आता है, एक कंडीशन ऐसा भी आता है जो मेरे साथ होता है, जैसे कि मेरी कंपनी मुझे एक ग्रुप हेल्थ इंश्योरेंस देती है, उसके अगेंस्ट में कंपनी जो भी पे करती है उसका मैं क्लेम यहाँ से नहीं ले सकता हूँ। लेकिन मेरी कंपनी जो भी अमाउंट कवरेज देती है उसके ऊपर में भी मैं थोड़ा सा टॉपअप करवा के अपने जो कवरेज है उसको बढ़ा लेता हूँ। तो एक्स्ट्रा मैं अप्रॉक्स दस हजार रुपए का एक्स्ट्रा टॉपअप करवाता हूँ। तो उस टॉपअप को जाकर के मैं मेडिकल इंश्योरेंस के 80D में जाकर के फिल करता हूँ और टैक्स रिलैक्सेशन लेता हूँ। इसलिए अगर आपकी कंपनी आपको ग्रुप हेल्थ इंश्योरेंस भी दे रही है, उसके ऊपर में अगर आप टॉपअप करवा रहे हैं अपने पैसों से, तो आप उसका क्लेम यहाँ से ले सकते हैं। आप अपना प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप अपने फैमिली मेंबर्स के लिए भी जो करवाते हैं उसका भी आप पांच हजार रुपए तक का यहाँ पे क्लेम ले सकते हैं। लेकिन याद रहे आप मैक्सिमम पच्चीस हजार रुपए तक का क्लेम ले सकते हैं आप अपने लिए, अपने बच्चों और अपनी वाइफ के लिए 80D के अंदर में पच्चीस हजार का लिमिट है। लेकिन वहीं पे अगर आपके पास में पेरेंट्स हैं जो कि सीनियर सिटीजन हैं, तो उनके प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के ऊपर में भी आप पाँच हज़ार रुपये तक का डिडक्शन ले सकते हैं। और उनका जो Medical Expenditure है, जैसे कि उनका मेडिसिन बिल हो गया, उनका अगर कोई हियरिंग एड हो गया, या तो कुछ और भी चीज़ खर्चा आप कर रहे हैं अपने पेरेंट्स के ऊपर में, तो इन सारा का सारा एक्सपेंडिचर मिला के आप पचास हज़ार रुपये तक का अपना यहाँ पे डिडक्शन ले सकते हैं। तो पच्चीस हज़ार यहाँ हो गया, पचास हज़ार यहाँ हो गया, तो मैक्सिमम लिमिट हो गई 80D की सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की। अब आगे बढ़े तो आता है सेक्शन 24 बी। अगर आपने कोई भी हाउसिंग लोन लिया है तो उसका जो भी इंटरेस्ट आप पे कर रहे हैं एक पूरे फाइनेंशियल ईयर में, उस इंटरेस्ट के ऊपर में आप डिडक्शन ले सकते हैं 24 बी में। याद रहे जो भी लोन आप पे करते हैं उसका दो पार्ट होता है, एक होता है प्रिंसिपल अमाउंट, तो प्रिंसिपल अमाउंट आप 80C में आप उसको डिक्लेयर कर सकते हैं और इंटरेस्ट अमाउंट के ऊपर में आप 24 बी के अंदर में डिडक्शन ले सकते हैं।
अब बात करते हैं 80EE का। तो 80EE में एक क्लॉज ये है क्या कि अगर आपने घर खरीदा है और अगर आपका लोन 1 अप्रैल 2016 से लेकर के 31 मार्च 2017 के बीच में अगर आपका होम लोन सैंक्शन हुआ है, तब आप इस तरीके के रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी के ऊपर में भी एक्स्ट्रा पचास हजार रुपए तक का टैक्स डिडक्शन ले सकते हैं। अब 80EA के ऊपर में चले तो अगर आपका हाउसिंग लोन 2019 अप्रैल से लेकर के मार्च 2022 के बीच में लोन अप्रूव हुआ है तो इसके ऊपर में भी आप टैक्स रिलैक्सेशन ले सकते हैं और मैक्सिमम लिमिट जो है वो पचास हजार रुपए की है। अब आते हैं नेक्स्ट डिडक्शन पे जो कि है 80E। 80E एक एजुकेशनल लोन है और इसके इंटरेस्ट के ऊपर में आप टैक्स डिडक्शन ले सकते हैं और इसका कोई भी लिमिट नहीं है। आप जितना इंटरेस्ट पे कर रहे हैं आपको पूरे के पूरे इंटरेस्ट पे आपको टैक्स डिडक्शन मिलेगा। तो ये सारे डिडक्शंस हैं जो कि मैंने इस पर्टिकुलर एक्सेल शीट में कवर किए हैं। हो सकता है इसके अलावा भी बहुत सारे डिडक्शंस हो, तो इसको मैं बीच-बीच में अपडेट करके आपके साथ में शेयर करता रहूंगा। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं इस पर्टिकुलर एक्सेल शीट के ऊपर में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप 3 लाख रुपए की सैलरी लेते हैं तो 3 लाख की सैलरी में ओल्ड रिजाइम में भी आपको जीरो रुपीज का टैक्स लगेगा, न्यू रिजाइम में भी जीरो रुपीज का टैक्स लगेगा। तो बोथ आर सेम. अगर आप साढ़े पांच लाख रुपए कमाते हैं और इस साढ़े पांच लाख रुपए में आप एक रुपया भी इन्वेस्ट नहीं करते हैं तो ओल्ड रिजाइम में आपको पचास हजार रुपए का यहाँ पे डिडक्शन मिल जाएगा। तो आपका जो टैक्सेबल इनकम है वो पांच लाख रुपए का हो जाएगा। पांच लाख रुपए के ऊपर में आपका जो भी टैक्स है वो साढ़े बारह हजार रुपए का बनेगा। लेकिन क्योंकि आपका पांच लाख रुपए से कम का सैलरी है तो आपका जो भी यहाँ पे टैक्स लग रहा है वो टैक्स रिबेट में आ जाएगा, इसलिए आपको फाइनली जीरो रुपीज का टैक्स देना पड़ेगा। तो इससे हम लोग एक चीज और पता लगा सकते हैं क्या कि अगर आप ओल्ड रिजाइम में जा रहे हैं तो आप किसी तरीके से अगर आप ये प्रयास करें कि आपका टैक्सेबल इनकम पांच लाख रुपए से कम हो जाए तब आपको जीरो रुपीज का टैक्स देना पड़ेगा ओल्ड रिजाइम में। जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दिखाऊं कि अगर आपका आठ लाख रुपए का सैलरी है उसमें से आप अढ़ाई लाख रुपए का अगर इन्वेस्टमेंट शो कर देते हैं, जो कि बहुत इजी है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर आपका आठ लाख रुपए का सैलरी है तो आपका अप्रोक्स एक लाख रुपए तक का तो एचआरए बन ही जाएगा। तो आपका फिर एक लाख रुपए उसको माइनस करने के बाद में आपको कितना बचा, आपको डेढ़ लाख रुपए का बस इन्वेस्टमेंट करना है। तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट हो गया अढ़ाई लाख रुपए का। इसके ऊपर में आपको पचास हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगा, तो आपका जो टैक्सेबल इनकम है वो पांच लाख रुपए का हो जाएगा। और इसके ऊपर में जो भी टैक्स लगेगा वो आपका अंडर 87A के अंदर में रिबेट, और आपको आठ लाख रुपए के ऊपर भी जीरो रुपीज का टैक्स देना पड़ेगा। वहीं न्यू रिजाइम में देखें तो न्यू रिजाइम में आठ लाख के ऊपर में आपको बस पचास हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा और आपको इकतीस हजार रुपए का टैक्स पे करना पड़ेगा। यहाँ पे एचआरए वगैरह भी आप कुछ भी शो नहीं कर सकते हैं।
इसलिए अगर आपके पास में HRA है, आप डेढ़ लाख रुपए का सब मिला जुला करके अगर आप इन्वेस्टमेंट कर भी देते हैं और आठ लाख रुपए की सैलरी है तो ओल्ड रिजाइम में आपको जीरो रुपीज का टैक्स लगेगा। लेकिन वहीं पे मान लेते हैं क्या कि आपकी अगर आठ लाख रुपए की सैलरी है, आप कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करते, एक रुपये का इन्वेस्टमेंट नहीं करते, तो आप अगर आप इसको जीरो कर देंगे तब आपको यहाँ पे जो टैक्स आ जाएगा ओल्ड रिजाइम में वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड का आएगा। लेकिन वहीं पे जो न्यू रिजाइम में टैक्सेशन है वो थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड का आएगा। इस तरीके से आप इस एक्सेल शीट को कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन यहीं पे एक शॉर्टकट भी है, अगर आप नेक्स्ट टैब में आए गए जिसका नाम है कैलकुलेटर फॉर सब्सक्राइबर्स, तो दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी आप इस एक्सेल को यूज़ कर सकते हैं। मैंने कोई भी लिमिटेशन नहीं डाली है, आप इस एक्सेल को यूज़ करें, जैसे यूज़ करना है आप कर सकते हैं। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि हम लोग इतनी मेहनत करते हैं इस एक्सेल शीट को बनाने में, इतने डेटा हम लोग इसमें डालते हैं, प्लीज़ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो एक लाइक तो ठोकना बनता है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग वीडियो में आगे। तो ये जो सेकंड टैब है इसको मैंने जनरलाइज वर्जन में डाल दिया है। आपको जो भी सैलरी यहाँ पे डालनी है, मोस्टली आपके लिए यूज़ के लिए है, आपको जो भी सैलरी यहाँ पे डालनी है आप डाल दीजिए। आपको जो भी डिडक्शन, आपका जो भी क्यूमुलेटिव यानी कि टोटल ऐड करने के बाद में आपके पास में जो भी डिडक्शन है आप यहाँ पे डाल दें और आपका जो टोटल टैक्स है वो यहाँ पे आपको निकलता हुआ दिखेगा। जैसे कि मान लेते हैं क्या कि आपकी जो टोटल सैलरी है वो बारह लाख तीस हजार रुपए की है, ठीक है। इस बारह लाख तीस हजार रुपए के सैलरी के ऊपर में मान लेते हैं कि आप चार हजार चार लाख रुपए का आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, तब आपका जो ओल्ड टैक्स रिजाइम है उसके अगेंस्ट में आपको सेवेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ का आपको टैक्स बनेगा और न्यू टैक्स रिजाइम में नाइन्टी थाउजेंड का टैक्स बनेगा। तो ये जो पहला टैब है ये जस्ट फॉर रेफरेंस है और ये जो सेकंड टैब है इसमें आप आपका जो भी अमाउंट है आप फिल करके आप उससे पता कर सकते हैं क्या कि ओल्ड डिजाइन बेटर है कि न्यू डिजाइन बेटर है। और जहां तक बात है डाउनलोड करने की, तो ये एक्सेल शीट दोस्तों आपको मेरे InvestTech Gurukul के ऐप पे मिल जाएगा। तो आप मेरे InvestTech Gurukul के ऐप को डाउनलोड करेंगे, स्टडी मटेरियल्स पे जाएंगे तो आपको ये एक्सेल वहां पे अभी मिलता हुआ नजर आएगा। अभी मैंने इस एक्सेल शीट पे कोई भी पासवर्ड नहीं डाला, ये फ्री फॉर ऑल है, जिसको मन है आप यूज करो। तो इस तरीके से दोस्तों आज का वीडियो खत्म होता है। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको काफी ज्यादा एजुकेशनल लगा होगा। प्लीज प्लीज दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करें। तो अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक दोस्तों खुश रहें, स्वस्थ रहें एंड कीप इन्वेस्टिंग। जय हिंद।